Hello ATPians, welcome to ATP Star the super learning platform. मैं आपका होस्ट एंड दोस्त अंकुर गुप्ता। आज मैं और लोकेश सर आपके लिए एक ऐसा सेशन लेके आए हैं जो कि आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाला है। जो भी NEET 2022 की तैयारी कर रहे हैं उनको एक मोस्ट डिमांडिंग सेशन की रिक्वायरमेंट थी। बच्चे अक्सर हमसे पूछ रहे थे कि सर कौन सा टॉपिक ऐसा है या कौन से सालों में अगर मैं बात करता हूं तो किस पॉइंट पर्टिकुलर ईयर में ज्यादा सवाल पूछे गए थे फिजिकल Chemistry के, ऑर्गेनिक के और इनऑर्गेनिक Chemistry के। तो आज वही सेशन हम लोग आपके लिए लेके आए हैं जिसमें हमने पूरा एनालिसिस किया है कि कितने टॉपिक से कितने सवाल आते हैं और किस किस ईयर में वो पूछे गए हैं। सो मेक श्योर आप सेशन के साथ एंड तक बने रहें और I hope यह वीडियो आपको पसंद आने ही वाला है। तो अभी से आप सेशन को लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। और एडिशनली एक बात और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आप लोगों के लिए जो आपके सिबलिंग्स हैं, जो आपके जूनियर्स हैं, उनके लिए ATP STAR की टीम एक नया बैच लेके आई है NEET 2022 के लिए, that is the EKALAVYA batch. नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में google form का लिंक आपको मिलेगा। उस google form के लिंक को फिल करने के बाद आपको स्कॉलरशिप की जो डिटेल्स है, क्योंकि इंटरेस्टिंग स्कॉलरशिप भी क्राइटेरिया रखा हुआ है, तो उसके बेसिस पर आपको स्कॉलरशिप भी मिल सकती है। तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसको जरूर से फिलअप करें। चलिए अपना मोस्ट डिमांडिंग सेशन हम लोग शुरू करते हैं। आइए बोर्ड पर देखिएगा।
देखो thank you Ankur sir. देखो बच्चों क्या होता है जब आप कोई भी प्रिपरेशन स्टार्ट करते हो तो पहले क्या होना चाहिए कि प्रीवियस ईयर एनालिसिस बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कि हम हमारे प्रिपरेशन को कैसे स्टार्ट करें। आप अगर ड्रॉप ले रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि मुझे कौन से टॉपिक्स पर ज़्यादा फोकस करना है, प्रीवियस ट्रेंड्स क्या चल रहे हैं एग्जाम्स का, ये नहीं कि अंधाधुंध तैयारी स्टार्ट कर दी। तो वन बाय वन कर करके हम अब समझते हैं कि प्रीवियस ईयर ट्रेंड्स क्या रहा है, 2021 में पैटर्न चेंज हुआ हुआ है, उससे कौन से चैप्टर से पर्टिकुलर क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए, आपको अपनी प्रिपरेशन कैसे करनी है वो स्टार्ट करते हैं। तो अब अपन फिजिकल Chemistry से स्टार्ट करते हैं बच्चों ना। अब इधर देखो फिजिकल Chemistry की अगर मैं बात करता हूं तो इसका ना अराउंड 2021 से 15 क्वेश्चंस के अराउंड पूछे गए थे इस चैप्टर से। तो यहाँ पे इधर देखो पहला टॉपिक आपके पास है कि मोल कंसेप्ट जो बेसिक्स होता है हमेशा उससे जनरली आप देखोगे ट्रेंड्स आप देख रहे हो कि 1 या 2 क्वेश्चंस। अब 2020 है, यहाँ पे 2 अटेम्प्ट्स आपके पास हुए थे, सितंबर प्लस पोस्ट कोविड आफ्टर है ना, तो यहाँ पे एक एक क्वेश्चन हर अटेम्प्ट में यहाँ पे आया हुआ है। अब मेन जो आपके पास है एटॉमिक स्ट्रक्चर से जनरली वन वन क्वेश्चन आपके पास आता है, यहाँ से देख सकते हो आप, है ना, सिंपल सा क्वेश्चन आपके पास। फिर आपके पास है केमिकल काइनेटिक्स। केमिकल काइनेटिक्स से 2021 में आपके पास 2 क्वेश्चन यहाँ से आए थे। एक देखो आपके पास क्या होगा, लास्ट में 15 क्वेश्चन, सेक्शन बी जो होता है उसमें से आपको 10 क्वेश्चन करने होते हैं। वहां पे अब मैं बता देता हूं, वहां पे जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो आए थे केमिकल काइनेटिक्स से, वहां से एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन, सेक्शन ए में एक क्वेश्चन आया था, सेक्शन बी में एक क्वेश्चन आया था, लिक्विड सॉल्यूशन से 2 क्वेश्चन थे, सेक्शन बी में भी था आपके पास, गैसियस स्टेट से भी, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री और सॉलिड स्टेट से भी, तो सेक्शन बी में इन सबसे एक एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा था। तो इन चैप्टर्स को क्या है थोड़ा सा आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है। अगर मैं आप बोलूँ तो आपके पास अगर आपको थोड़ा बूस्टअप करना है तो आपको क्या करना है, NEET वाले बच्चों को जो प्रीवियस ईयर जो जेईई मेंस के क्वेश्चन हैं जेईई मेंस के जो क्वेश्चन उनको प्रैक्टिस करना आपको, इसलिए आपकी क्या होगी, रैंक बूस्ट होगी। थोड़े से जो सेक्शंस बी में जो क्वेश्चन आए थे वो थोड़े से कैलकुलेटिव थे, है ना, तो वो आपको जनरली NEET से थोड़ा हटके थे, है ना, कैलकुलेटिव थे, तो आपको उसको अच्छे से प्रैक्टिस करना है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स जो आते हैं, जैसे इक्विलिब्रियम की मैं बात करता हूँ आपके पास यहाँ से, तो पहला तो है ना इक्विलिब्रियम यहाँ से एक क्वेश्चन था, वन, वन प्लस वन यहाँ पे था आपके पास, तो वन वन क्वेश्चन और टू क्वेश्चन मेनली यहाँ पे था आपके पास, है ना। क्या इक्विलिब्रियम में आपके पास आयनिक हो गया, केमिकल हो गया, तो इक्विलिब्रियम में आपकी बात है ना सोल्ट एनालिसिस पर डायरेक्टली फॉर्मूला क्वेश्चंस था, जो कि जनरली सोल्ट एनालिसिस कम पूछा जाता है, तो पूरा चैप्टर्स कवर हुआ आपके पास। मतलब आपको देखना है ट्रेंड्स की प्रीवियस ईयरली कौन से क्वेश्चन ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं, कौन से टॉपिक्स कम रिपीट हो रहे हैं, वो आपकी बात ज़्यादातर इसी ट्रेंड्स में आपके पास 21 में आए थे आपके पास। गैस स्टेट की बात करते हैं, सिंपल से आपके पास आइडियल गैस इक्वेशन के ऊपर दो क्वेश्चन बने थे बेसिक बेसिक से आपके पास। थर्मोडायनेमिक्स, थर्मोडायनेमिक्स जनरली आपके पास क्या होता है, वन वन क्वेश्चन आपके पास, ज़्यादातर इसका यूज क्या होता है फिजिक्स में भी आगे थर्मोडायनेमिक्स होती है, तो यहाँ पर थोड़ा सा वेटेज कम रखते हैं, बेसिक ऑफ थर्मोडायनेमिक्स रहता है, ज़्यादा डिटेल में आपको थर्मोडायनेमिक्स नहीं पढ़ना। एंट्रोपी के काफ़ी क्या होता है, जे एडवांस वाले होता है ना, वहाँ पे काफ़ी डिटेल में होता है, बट लेकिन आपको NEET को ज़्यादा बिल्कुल बेसिक से आपके पास थर्मोडायनेमिक्स आता है, तो बिल्कुल बेसिक्स वाली थर्मोडायनेमिक्स पढ़नी है। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री एंड रिडॉक्स रिएक्शंस, यहाँ पे इसमें क्या करते हैं थर्मोडायनेमिक्स मिक्सअप कर देते हैं, तो मेन थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर में इतना नहीं पढ़ना पड़ता। तो इससे दो क्वेश्चंस थे आपके पास, बिल्कुल आपके पास, और आपकी बात तो दोनों क्वेश्चन पता है किससे थे, इलेक्ट्रोलिसिस से था ना, है ना, Kohlrausch law of independent migration of ions, दोनों क्वेश्चन वहीं से थे। सॉलिड से थोड़ा सा एनसीईआरटी स्टिक रहा था आपके पास, एनटीए ने, है ना, जो टेबल्स थी वहां से क्वेश्चन पूछ लिया था कि बीसीसी में कितने टाइप्स बनेंगे आपके पास, वो सब कुछ। और सरफेस Chemistry से वन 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 क्वेश्चन हमेशा आता है, तो सरफेस Chemistry तो आपको क्या करना है, टू द पॉइंट एनसीईआरटी बने रहना है। तो बच्चों जो मेन फोकस जो करना आपको प्रीवियस ईयर ट्रेंड्स के हिसाब से मैं बता देता हूँ, सबसे ज़्यादा जो प्रैक्टिस ज़्यादा करनी है केमिकल काइनेटिक्स पे, आपको लिक्विड सॉल्यूशन पे, गैसियस स्टेट, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री और सॉलिड स्टेट। तो थर्मो को थोड़ा लिमिट में ही पढ़ना, ज़्यादा एक्सेस में थर्मो पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर आगे ये तो आगे पास था फिजिकल Chemistry. अब मैं बात करता हूँ इनऑर्गेनिक Chemistry. तो बच्चों EKALAVYA BATCH का तो आपको बता दिया सर ने पहले ही, तो ये आपके पास प्रिपरेशन के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हो ना, उसको google form को फिलअप करना, वहां पे आपको फिर क्या आपकी स्पेशल स्कॉलरशिप आपको कोड मिल जाएगा वहां से। अब मैं बात करता हूँ NEET Chemistry की, है ना, तो यहां से इनऑर्गेनिक Chemistry जो बेसिकली जो ज़्यादातर जो पूछी गई थी वो आपके पास टू द पॉइंट एनसीईआरटी पूछी गई थी, ज़्यादा एक्सेस में करने की जरूरत नहीं है। आप यहां से देख पा रहे हो कि 21 में पीरियोडिक टेबल और केमिकल बॉन्डिंग से 5 क्वेश्चंस के अराउंड थे। यहाँ पे ब्लॉक Chemistry एस ब्लॉक को मिला दे पी डी एंड एफ, तो एस ब्लॉक से दो क्वेश्चन एल्कलाइन अर्थ मेटल से आपके पास आपकी बात है, डायरेक्ट बेरिलियम के कंपाउंड से क्वेश्चन पूछे गए थे। पी ब्लॉक को सिंपल इतनी रिएक्शंस आपको पी ब्लॉक की नहीं पूछी गई थी, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज पे ज्यादा फोकस किया गया था। जो आपको क्या होता है केमिकल बॉन्डिंग्स में पढ़ते हो ना बहुत सारी चीजें, तो आपके पास हर एनसीईआरटी में क्या होता है टेबल बना हुआ होता है, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज सारे क्वेश्चन वहीं से थे। डी एंड एफ ब्लॉक के आपके पास बेसिक से क्वेश्चन थे, सेवन क्वेश्चन यहाँ से थे। तो ब्लॉक Chemistry को क्या करना है, आसान है बिल्कुल, है ना, और इस एनसीईआरटी से स्टक रहना है। अब इधर देखो आपके पास सितंबर में मैं ब्लॉक Chemistry की मैं बात करता हूँ, आपके पास सितंबर प्लस अक्टूबर में यहाँ से एट प्लस है ना आपके पास नाइन इस तरह क्वेश्चंस बने थे, तो बिल्कुल टू द पॉइंट वो भी एनसीईआरटी केमिकल प्रॉपर्टीज में क्वेश्चन बने थे।
आगे बिल्कुल ट्रेंड्स, तो ब्लॉक Chemistry वेरी इंपॉर्टेंट है ना, या वो एनसीईआरटी से स्टिक्स रहना आपके पास। ओके, फिर आपके पास आता है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, तो आपके पास 21 में दो क्वेश्चंस थे बेसिक आपके पास, है ना। और यहाँ पे अगर एक तो आपके पास सिंपल मैग्नेटिक मोमेंट निकालना था, सिंपल डायरेक्टली था आपके पास, और 20 में एक एक क्वेश्चन था आपके पास यहाँ से, तो बिल्कुल वन या टू क्वेश्चन पक्का कोऑर्डिनेशन कंपाउंड हमेशा आ रहे हैं ट्रेंड के हिसाब से। मेटलर्जी की अगर मैं बात करता हूँ, मेटलर्जी के पास मेटलर्जी के दो क्वेश्चंस थे, तो मेटलर्जी को भी डायरेक्टली एनसीईआरटी के बेस थे, तो एनसीईआरटी पे स्टक रहना, बाकी ज्यादा एक्सेस में पढ़ने की जरूरत नहीं है, प्रीवियस ईयर करना। तो मेटलर्जी से देखोगे वन प्लस वन यहाँ से आया था, तो जनरली एक क्वेश्चन मेटलर्जी से पूछा जाता है। और इन्वायरमेंटल Chemistry बच्चों, इन्वायरमेंटल Chemistry जब के पास एक क्वेश्चन था पहले नहीं आया, और एक एक क्वेश्चन प्रीवियस एग्जाम्स में आपके पास आया था यहाँ से। तो क्या करना बच्चों, टू द पॉइंट स्टिक रहना आपको, है ना, यहाँ पे एनसीईआरटी से ब्लॉक है ना, तो ये सब आपके पास हो गया। तो main focus block chemistry, block chemistry भी सबसे ज्यादा फोकस रहना चाहिए आपका केमिकल बॉन्डिंग पे। अगर केमिकल बॉन्डिंग अच्छे से हो गया तो अपने आप आपके पास क्या हो जाएगा, ब्लॉक Chemistry भी अपने आप हो जाएगा अच्छे से। ठीक है बच्चों, तो ये तो आपके पास ट्रेंड्स था आपके पास इनऑर्गेनिक और, और आपके पास हो गया और फिजिकल का ट्रेंड्स। अब आगे हम बात करेंगे, अंकुर सर आपसे बात करेंगे ऑर्गेनिक Chemistry के ट्रेंड्स का क्या एनालिसिस था।
तो आई होप कि आपको फिजिकल और इनऑर्गेनिक का तो समझ में आ गया होगा कि किस हिसाब से सवाल यहाँ पे पूछे जा रहे हैं, चाहे हम लोग बात करते हैं रिसेंट पेपर की या फिर अपकमिंग पेपर्स की हम लोग बात कर रहे थे। अब अगर मैं बात करता हूं आपके सबसे, अ, ऑर्गेनिक Chemistry के बारे में, तो ऑर्गेनिक Chemistry का देखो आपके सामने टेबल बना हुआ है। इसके अंदर आपको क्या दिया हुआ है देखो, 2021 से लेकर 2013 तक के जो सवाल है उनको हमने कवर अप करने की कोशिश की है। इसमें अगर हम बात करते हैं, सबसे पहले आपके पास है आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर, जिससे 2021 में दो सवाल पूछे गए थे। वन प्लस वन का मतलब क्या है कि एक तो यहां से डायरेक्ट सवाल पूछा गया था और एक इनडायरेक्ट सवाल पूछा गया था, क्योंकि ऑर्गेनिक Chemistry में आप जानते हैं कि सीरीज ऑफ रिएक्शन कई बार पूछी जाती है, तो दो तीन चैप्टर्स को मिक्स करके वहां पे सवाल बनाए जा सकते हैं। तो एक सवाल बिल्कुल डायरेक्ट था और एक सवाल आपको ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्शन कराने के बाद पूछा गया था। अगर मैं जीओसी की बात करता हूं तो सरप्राइजिंगली इस बार जीओसी का कोई भी सवाल देखने को नहीं मिला, ना कोई सवाल एसिडिटी का था, ना, ना ही बेसिडिटी का था। पर अगर मैं 2021 के अपार्ट वाले पेपर्स की बात करता हूं, जैसे 2020 की, 2019 की, इनके अंदर बिल्कुल सवाल पूछे गए थे जीओसी के। तो इस बार सरप्राइजिंग फैक्टर जो देखने को मिला था इनऑर्गेनिक में, सॉरी ऑर्गेनिक के अंदर स्पेसिफिकली जीओसी में, तो कोई भी जीओसी का सवाल आपको यहां पे देखने को नहीं मिला। आइसोमेरिज्म से एक बार सरप्राइजिंगली दो सवाल उसने पूछ लिए। दो सवालों में भी एक तो स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म से पूछा गया था और एक आपका स्टीरियो आइसोमेरिज्म से था, जो कि कन्फर्मेशनल आइसोमर था, इथेन के बारे में उसने चर्चा आपसे की थी। इसके बाद अगर मैं चर्चा करता हूं जी हाइड्रोकार्बन की, आपको एक सवाल मिला था haloalkane, haloarene, alcohol and ether, जो आपका चैप्टर हुआ करता है एनसीईआरटी के बेस पर बात करते हैं, तो यहां से आपके पास एक सवाल पूछा गया था जो कि सिंपली उसने ज़ेडज़ेफ और आपका हॉफमैन एल्केन के बारे में वहां पे चर्चा की गई थी। पर प्रीवियस सेशन में आप देख पा रहे हो ऐसे सवाल भर भर के आया करते हैं। 2020 में भी सितंबर प्लस अक्टूबर का कार्यक्रम है, तो ऐसे तीन सवाल आपके पूछे गए थे। अगर मैं ग्रिग्नार्ड एजेंट की बात करता हूं तो ग्रिग्नार्ड एजेंट जो हुआ करता है उससे आपका एक सवाल था, मतलब सिंपल आपको कीटोन दिया गया था, उसकी रिएक्शन कराई थी ग्रिग्नार्ड के साथ, तो वहां से आपके पास पूछा गया था। उसके बाद सवाल था ऑक्सीडेशन और रिडक्शन के चैप्टर से, रिडक्शन में भी स्पेसिफिकली सोडियम बोरोहाइड्रेट के साथ उसने सवाल पूछा था, सिलेक्टिव रिडक्शन वहां पे यूज किया गया था, उसका कॉन्सेप्ट वहां पे इस्तेमाल किया गया था।
इसके बाद अगर मैं बात करता हूं जी एल्डिहाइड एंड कीटोन वाले चैप्टर की, मतलब एल्डिहाइड एंड कीटोन है, साथ में कार्बोक्सिलिक एसिड का भी पार्ट इसमें हमने इंक्लूड किया हुआ है। तो यहाँ पे आपके तीन सवाल ऐसे पूछे गए थे 2021 में। अगर बात करते हैं 2020 के तो तीन सवाल थे, 19 में एक था, 2018 में एक था, 2017 में दो थे। मतलब इस तरीके से आप यहाँ पे पूरा चार्ट देख सकते हो। पूरा हमने यहाँ पे समराइज आपके लिए किया हुआ है ताकि आपको इस टाइम पे इन सवालों को इकट्ठा करने में ज्यादा टाइम ना लगे। आप इस सेशन की हेल्प से यह देख पाएं कि आखिरकार मुझे किस पॉइंट पे स्ट्रेस करना है, किस सवाल में, किस साल में किस सवाल पर वहां पे स्ट्रेस किया गया था। इसके बाद चर्चा करते हैं अमीन्स की। अमीन्स में मैं आपको बताना चाहूंगा एलिफेटिक अमीन्स हमने इसमें कंसीडर किए हैं। जितने भी आपका एरोमेटिक Chemistry वाला पार्ट है उसको हमने सेपरेट सेक्शन बनाया, that is aromatic Chemistry, जहां पे फिनॉल, एनिलीन की रिएक्शन और डायजोनियम सॉल्ट कपलिंग रिएक्शन के बारे में हम लोग वहां पे पढ़ते ही हैं। तो अमीन से कोई भी सवाल इस बार नहीं आया, एलिफेटिक अमीन्स की मैं बात कर रहा हूं। अगर मैं एरोमेटिक अमीन की बात करता हूं तो एक सवाल आपका आया था जो कि बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड से पूछा गया था, तो उसको हमने एरोमेटिक Chemistry में काउंट किया हुआ है। इसके बाद दिया हुआ आपको बायोमोलिक्यूल्स। बायोमोलिक्यूल्स मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। बायोमोलिक्यूल से इस साल एक सवाल आया हुआ था। इसके अपार्ट अगर मैं 2020 की बात करता हूं तो पांच सवाल आपको देखने को मिले थे, दोनों अटेम्प्ट थे, मतलब सितंबर और अक्टूबर दोनों को मिला के। इसके बाद बात करते हैं पॉलीमर चैप्टर की, तो एक सवाल था। इसके बाद पीओसी की बात करते हैं। पीओसी का मतलब प्रैक्टिकल ऑर्गेनिक Chemistry की, जहां से आपसे उसने बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड से रिएक्शन कराई थी, डिस्टिंग्विश कराया था 1 degree, 2 degree and 3 degree amine में, वहां से भी आपका एक सवाल पूछा गया था। और लास्ट जो आपका chapter that is Chemistry in everyday life, मतलब अगर मैं 2021 की बात करता हूं, रिसेंट जो पेपर हुआ आपका NEET का, उसमें हम ये कह सकते हैं कि जो ऑर्गेनिक Chemistry का सेक्शन है वो पूरा इक्वली डिवाइडेड था सारे चैप्टर्स के अंदर। पर सरप्राइजिंग फैक्टर जो यहां पे देखने को इस बार मिला था वो था जीओसी। जीओसी से हर बार सवाल आया करते थे, जैसे आपको नजर आ रहा होगा हर साल सवाल आया करते थे जीओसी से, पर इस साल सरप्राइजिंगली कोई भी सवाल देखने को जीओसी का नहीं मिला। और इसका मतलब ये नहीं है कि सवाल नहीं आया तो अपने को पढ़ना नहीं है। जीओसी जब तक नहीं आएगी तो आगे चल के जो रिएक्शन वाला पार्ट है वो भी अपने को समझ में नहीं आएगा। सो मेक श्योर आप जीओसी पे तो स्ट्रेस करें ही। तो अगर मैं 2021 की बात करता हूं तो यहां पे दो पार्ट को मैंने हाईलाइट किया है, एक आइसोमेरिज्म है और एक aldehyde ketone and carboxylic acid है। तो इन पार्ट पे आपको स्ट्रेस करके जाना ही है अगर आप NEET 2022 की तैयारी में लगे हुए हैं, और यह सेशन आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाला है। सो आई होप कि आपको पूरा कंपाइलेशन समझ में आया होगा कि फिजिकल, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक Chemistry में हमें किन पार्ट्स पे फोकस करना है और किस तरह से हमारे चैप्टर्स की वेटेज हुआ करती है ऑन एन एवरेज 2021 से लेके आपके 2013 तक या 15 तक की हमने चर्चा की। और ये जो PDF है ये आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, जिससे आप वापस एक बार इनको रिकॉल कर सकें। और जो भी एस्पिरेंट्स NEET 2022 की तैयारी में लगे हुए हैं उनको, जैसे मैंने बताया था कि एक EKALAVYA BATCH आया है, NEET 2022 को टारगेट कर रहा है, वो offline प्लस ऑनलाइन बैच है, तो आप उसमें बिल्कुल एनरोल कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस PDF का लिंक और उस google form का लिंक भी आपको मिलने वाला है। और नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में मैं जरूर से बताएं कि आप कितने मार्क्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं अभी 2021 के अटेम्प्ट में और क्या आप लोगों का ड्रीम कॉलेज रहेगा। सही है।
सो चलिए मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट सेशन में। नेक्स्ट सेशन में और हम लोग चर्चा करने वाले हैं। सो आई होप कि आपको सेशन पसंद आया होगा, तो make sure to hit the like button और जल्दी हम लोग मिलने वाले अपने नेक्स्ट सेशन में। Till then keep preparing and all the very best.